Hey everyone, welcome to Savi's kitchen. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
खाने के स्वाद को दो तीन गुना बढ़ा देता है Hari mirchi ka Achar. हम इसको बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से और आप इसको साथ के साथ भी खा सकते हैं। Hari mirchi ka achar बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीखी वाली मिर्ची ली है। मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया था और इसको पंखे की हवा में सुखा लिया था। तो आप इसको पहले अच्छे से वॉश करके, धो करके और इसको सुखा लें। अब हमें इस तरह से पीछे के जो डंठल होते हैं हरी मिर्ची के, वो सबको अलग कर देना है। और सभी को अलग करने के बाद हमें नाइफ़ की मदद से इस तरह से इसको कट कर लेना है। आप चाहे तो इस तरह से बीच में से कट कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो यहाँ पर इसको दोनों तरफ से बीच में से इसको बिल्कुल अलग कर सकते हैं। तो देखिए कुछ मैं यहाँ पर इस तरह से करूँगी और कुछ यहाँ पर हरी मिर्ची मैं पूरी बीच में से कट कर दूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी मिर्ची को काट करके तैयार कर लिया है। इस तरह से अगर आप काटेंगे तो जो मसाला है वो अच्छे से हरी मिर्ची में चला जाएगा और हरी मिर्ची का अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो चलिए तब तक हम यहाँ पर अपने मसाले भून लेते हैं। हमें यहाँ पर गैस पर एक पैन को चढ़ा देना है और यहाँ पर हम कुछ सूखे मसाले लेंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो चम्मच मेथी दाना साबुत, दो चम्मच हमें यहाँ पर लेनी है सौंफ। मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम हरी मिर्ची ली है, तो उसी के हिसाब से हमें यहाँ पर मसाले लेने हैं। अगर आप ज़्यादा हरी मिर्ची का अचार डालेंगे तो आपको यहाँ पर मसाले की क्वांटिटी को बढ़ा देना है। एक चम्मच हमें यहाँ पर लेनी है कलौंजी, अगर आप इसको पसंद नहीं करते तो इसको स्किप भी कर सकते हो। दो चम्मच हमें यहाँ पर डालनी है राई, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बस इतना ही हम यहाँ पर डालेंगे और इसको अच्छे से भून लेना है। तो देखिए एक दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे और गैस की फ्लेम आप यहाँ पर बिल्कुल लो रखें। तो देखिए मसाले हैं अच्छे से भुन चुके हैं, अच्छी खुशबू आ रही है मसालों के अंदर से और अच्छे से चटक करके तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और मसाले को थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो देखिए मसाले हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हमें यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार लेना है और ग्राइंडिंग जार में हमें सभी मसालों को डाल देना है। अब मसाले को हमें यहाँ पर दरदरा पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो देखिए इस तरह का हमें दरदरा पीस करके तैयार कर लेना है, आप देख सकते हैं। तो चलिए मसाला हमारा बिल्कुल तैयार है। अब यहाँ पर हम लेते हैं वापस से एक पैन और यहाँ पर हमें तेल लेना है सरसों का और इसको गर्म कर लेना है। हमें इसको अच्छे से खौला लेना है जब तक धुआँ ना निकल जाए। तो चलिए इसको गैस पर चढ़ा देते हैं, तब तक हम यहाँ पर बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लेना है और सारी हरी मिर्ची को इसमें डाल देना है। अब हमें यहाँ पर जो डेली के बेसिक मसाले होते हैं वो हमें यहाँ पर डालने हैं। तो हमें यहाँ पर डालना है हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच नमक डाला है। नमक आप यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही रखें क्योंकि हरी मिर्ची के अचार में नमक ज़्यादा ही अच्छा लगता है। एक चम्मच हमें यहाँ पर डालना है अमचूर पाउडर। आधी छोटी चम्मच हमें यहाँ पर डालना है कश्मीरी लाल मिर्च। इससे जो हमारे अचार का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। एक चम्मच हमें यहाँ पर डालना है धनिया पाउडर। तो देखिए सभी मसाले हमने यहाँ पर डाल दिए हैं और जो हमने मसाला पीस करके रखा था वो भी हमें सारा डाल देना है। तो देखिए हमारा जो तेल है वो अच्छे से उबल करके तैयार हो चुका था और मैंने उसको ठंडा होने दिया। जब हमारा तेल ठंडा हो जाएगा तब हमें यहाँ पर तेल को डाल देना है। तो देखिए जितना चाहिए उतना ही हमें यहाँ पर डालना है, सारा नहीं डालना है। तो एक बार हम यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर कम लगे आपको तो आप बाद में ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से चम्मच की मदद से हमें सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देना है। बहुत ही टेस्टी हमारा अचार बन कर के तैयार होता है और आप इसको हाथों हाथ भी खा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मसाले को अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी अचार बन कर के तैयार होता है और बहुत ही जल्दी बनता है, बिल्कुल भी टाइम लगता है इसको बनाने में। खाने के स्वाद को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है। तो हमारा हरी मिर्ची का instant achar बन कर के तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया है, बहुत ही अच्छे से मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं हमारे।
Hari mirchi ka achar को आप हमेशा किसी कांच के बर्तन में ही स्टोर करके रखें। तो लीजिए तैयार है Hari mirchi ka achar. फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो अपने सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।